Hello students, I welcome all of you in Kenes Educare. Today we are solving problem set number 24 of your chapter angles. ये आपका चैप्टर है फिफ्थ मैथमेटिक्स का। ओके, तो स्टूडेंट ये जो प्रॉब्लम सेट है 24 ये बेस है जो हमने कंसेप्ट लर्न किया था how to name the angles. Okay, तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल, हमें क्या करना है, इस टेबल को कंप्लीट करना है। आपको यहाँ पर डायग्राम दिया है, नेम ऑफ द एंगल हमें लिखना है, देन वर्टेक्स लिखना है, arm of an angle. Okay, already हमें पता है वर्टेक्स क्या होता है, जो यहाँ पर एंगल है, जो पॉइंट यहाँ पर होता है इसे हम क्या कहते हैं, वर्टेक्स कहते हैं। ये क्या हो जाएगा, ये आर्म्स उस एंगल के होते हैं। और हम इसे लिखते कैसे थे, एंगल का सिंबल पहले, देन एंगल का नेम। ओके, अभी यहाँ पर एक एंगल आपको दिख रहा है, तो इसका वर्टेक्स क्या है, इसका वर्टेक्स है क्यू, तो वर्टेक्स की जगह पर क्यू लिखिए। अभी उसके आर्म्स कौन से यहाँ पर पी क्यू या तो क्यू पी कहेंगे, तो Q P and Q R इसके आर्म्स हो जाएंगे। और इसका नेम क्या हो जाएगा, एंगल पी क्यू आर और एंगल आर क्यू पी, ऐसे भी हम इसे कह सकते हैं। अभी ये वाला एंगल देखिए, एंगल एन एम एल या तो एंगल एल एम एन भी यहाँ पर कह सकते हैं। ओके, सो देयरफॉर एंगल का सिंबल एंगल एन एम एल और एंगल एल एम एन यहाँ पर कहेंगे। इसका वर्टेक्स कौन यहाँ पर एम है, सो इसका वर्टेक्स आ जाएगा एम। अभी आर्म्स ऑफ एन एंगल, इसके आर्म्स कौन कौन से है, सो एम एन एंड कौन सा है एम एल, इसके आर्म्स हो जाएंगे। ओके, अभी इस क्वेश्चन में देखिए इसका एंगल क्या है, यहाँ पर ये वाला एंगल है। ओके, तो इसका वर्टेक्स यू है तो यू लिख दीजिए। अब इसके आर्म्स कौन से, U S and U T है, इसके आर्म है मतलब यू एस एंड कौन सा है यू टी। इसका एंगल क्या है अभी S U T, angle S U T और एंगल टी यू एस भी हम यहाँ पर कह सकते हैं। तो ये आपका टेबल यहाँ पर कंप्लीट हो गया। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर ही हमारा प्रॉब्लम सेट नंबर 24 यहाँ पर ही एंड हुआ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.